हेलो फ्रेंड, फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल मेजर Target पर। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेन के सामाजिक विज्ञान यानी कि सोशल साइंस के काफ़ी महत्वपूर्ण पंद्रह मोस्ट इंपोर्टेंट गे सब्जेक्टिव टाइप प्रश्न में यहाँ पे हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्न तथा दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को यहाँ पे हम लोग पढ़ाने वाले हैं। ये सभी प्रश्न जो ना दोस्तों आपके बोर्ड एग्जाम दो हज़ार तेईस के बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड टेन परसेंट पूछे जाएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड, अगर आप भी इस बार मैट्रिक के बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं तो ये पंद्रह लघु उत्तरीय प्रश्न तथा दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को अगर आप अच्छी तरीके से पढ़ लेते, याद कर लेते हैं तो आपके बोर्ड एग्जाम में जो है ना दोस्तों आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड टेन परसेंट ये सभी प्रश्न बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे, ये मेरा गारंटी है, ठीक है। अगर दोस्तों यहाँ पे एक एक क्वेश्चन को अगर अच्छी तरीके से याद कर लेते, पढ़ लेते हैं ना, तो आपके बोर्ड एग्जाम में सब्जेक्टिव टाइप प्रश्न में आपसे एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, ठीक है। तो क्लास काफी महत्वपूर्ण है, प्लीज दोस्तों यहाँ पे क्लास को आप बिल्कुल आप शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर यहाँ पे कोशिश कीजिएगा एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरीके से याद करने का। और दोस्तों यहाँ पे जो भी जो भी विद्यार्थी यहाँ पे नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों क्लास काफी महत्वपूर्ण है, प्लीज दोस्तों यहाँ पे क्लास को आपको बिल्कुल शुरू से लेकर आखिरी तक देखते हुए जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा कोशिश कीजिएगा एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरीके से ध्यानपूर्वक समझने का, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिए दोस्तों, जो भी विद्यार्थी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। और उनसे पहले जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से फटाफट से आप मेरा व्हाट्सएप नंबर को नोट कीजिए। मेरा व्हाट्सएप नंबर है six two zero six zero seven six five six nine. इस नंबर को सेव कीजिए। आप बोले कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम जो है ना दोस्तों आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं यहाँ पे आज के पहले नंबर प्रश्न से, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे, मेरा गारंटी है, ठीक है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि आपको बताना है कि अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं, काफी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं, बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे। इस प्रश्न को आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों उत्तर में कुछ इस प्रकार लिखते हैं कि अर्थव्यवस्था एक ऐसा तंत्र है, यानी कि एक ऐसा ढांचा है जिसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार की आर्थिक क्रियाएं संपादित होती है, ठीक है। अर्थव्यवस्था एक ऐसा तंत्र है जिसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार की आर्थिक क्रियाएं संपादित होती है। यह आर्थिक क्रियाएं जैसे कि आपका व्यापार हो गया, उद्योग हो गया, बीमा हो गया, परिवहन, संचार आदि, ठीक है। तो अर्थव्यवस्था में क्या होता है दोस्तों, एक ऐसा तंत्र है जिसके अंतर्गत हम लोग विभिन्न प्रकार की आर्थिक क्रियाएं संपादित होती है। ये क्रियाएं जैसे कि व्यापार, उद्योग, बीमा, परिवहन, उसके बाद यहाँ पे संचार, ये सभी क्या है दोस्तों अर्थव्यवस्था के उदाहरण है। क्योंकि आर्थिक क्रियाओं से हमें आय प्राप्त होती है। आर्थिक क्रियाओं से क्या हमें प्राप्त होती है दोस्तों, आय प्राप्त होती है, ठीक है। तो यहाँ पे व्यापार से हमें क्या प्राप्त होती है, जैसे कि यहाँ पे कोई बिजनेस वगैरह करती है तो उससे उसे आय प्राप्त होती है। उद्योग जो आपका फैक्ट्री वगैरह होते हैं, कल कारखाने होते हैं, उससे उससे क्या प्राप्त होती है दोस्तों, आय प्राप्त होती है। परिवहन से भी हमें क्या प्राप्त होती है, आय प्राप्त होती है। यानी कि क्योंकि आर्थिक क्रियाओं से हमें क्या प्राप्त होती है, आय, यानी कि इनकम प्राप्त होती है।
इसीलिए ऐसी क्रियाएं मानव किसी भी अर्थव्यवस्था में रहकर ही कर पाता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसके नीचे में पैराग्राफ चेंज करके इसको लिख दीजिएगा, क्योंकि आर्थिक क्रिया से हमें क्या प्राप्त होती है, आय प्राप्त होती है। इसलिए ऐसे ही क्रिया मानव किसी भी अर्थव्यवस्था में रहकर ही पाता है, ठीक है। उम्मीद करते हैं प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से याद हो जाएंगे। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की को भी देख लेते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि आर्थिक नियोजन क्या है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड टेन परसेंट पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि आर्थिक नियोजन क्या होता है। तो चलिए दोस्तों उत्तर में लिखते हैं कि आर्थिक नियोजन का अर्थ राष्ट्र की प्राथमिकताओं के अनुसार देश के संसाधनों का विभिन्न विकासात्मक क्रियाओं में प्रयोग करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आर्थिक नियोजन का अर्थ क्या होता है, राष्ट्र की प्रा, मतलब प्राथमिकताओं के अनुसार देश के संसाधनों का विभिन्न विकासात्मक क्रियाओं में प्रयोग करना है। भारत में यह कार्य राष्ट्रीय विकास परिषद एवं नीति आयोग के माध्यम से किया जाता है, ठीक है। पहले क्या था दोस्तों, योजना आयोग से बदल करके नीति आयोग हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पे भारत में यह कार्य राष्ट्रीय विकास परिषद से परिषद एवं नीति आयोगों के माध्यम से किया जाता है। उसके बाद यहाँ पे आपको पैराग्राफ चेंज करके लिख देना है कि आर्थिक नियोजन का उद्देश्य राष्ट्र की विकास दर को बढ़ाना है, ठीक है। आर्थिक नियोजन का अर्थ क्या होता है दोस्तों, क्या उद्देश्य है इसका, राष्ट्र की विकास दर को बढ़ाना है। कृषि एवं उद्योग का आ, मतलब आधुनिकीकरण, सामाजिक न्याय आदि है। उम्मीद करते भी प्रश्न आपको काफी काफी अच्छी तरीके से याद हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे सरल भाषा में लिखा गया है, जो कि आपको चुटकियों में याद हो जाएंगे। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। ये प्रश्न जो ना दोस्तों आपके बोर्ड एग्जाम में प्रत्येक वर्ष आते हैं, ठीक है। तो ये प्रश्न आपका दीर्घ मतलब दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, ठीक है। यहाँ पे लॉन्ग टाइप प्रश्न है, बोर्ड एग्जाम में फाइव मार्क्स के ये प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। इसको आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको बताना दोस्तों बिहार के आर्थिक पिछड़ेपन के क्या कारण है, यानी कि बिहार का जो आर्थिक पिछड़ापन है इसके क्या कारण है। बिहार के पिछड़ेपन को दूर करने के लिए कुछ उपाय बताइए। काफी महत्वपूर्ण है, बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे, मेरा गारंटी है। इसीलिए क्लास काफी महत्वपूर्ण है, क्लास को आपको बिल्कुल शुरू से लेकर आखिरी तक करते हुए जाना है। तो बिहार के आर्थिक पिछड़ेपन के पहले हम लोग कारण को देख लेते हैं। तो चलिए दोस्तों उत्तर में लिख देते हैं यहाँ पे बिहार के आर्थिक पिछड़ेपन के निम्नलिखित कारण है। क्या क्या कारण है दोस्तों उसको पहले देख लेते हैं। तो सबसे पहला कारण है दोस्तों जनसंख्या वृद्धि। यहाँ पे क्या हो रहा है दोस्तों, बिहार में जनसंख्या काफी तेजी से बढ़ रहा है, ठीक है, जो बेरोजगारी, गरीबी आदि को जन्म दिया है। कहने का अर्थ जो जनसंख्या वृद्धि होती है दोस्तों, बिहार की जनसंख्या काफी तेजी से बढ़ा है, जो बेरोजगारी, गरीबी आदि को जन्म दिया है। उसके बाद यहाँ पे दूसरा पॉइंट है दोस्तों आर्थिक संरचना का अभाव। यहाँ पे आधारिक संरचना का अभाव है, ठीक है। यहाँ की आधारिक संरचना जैसे कि यातायात, बैंकिंग, संचार आदि कमजोर अवस्था में है, ठीक है। यानी कि जो बिहार की जो आधा, मतलब आधारिक संरचना है इसमें क्या है दोस्तों, कमी है, जैसे कि यातायात में कमी है, बैंकिंग में कमी है, संचार में कमी है, ये आदि कमजोर व्यवस्था में है, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे तीसरा पॉइंट है दोस्तों कृषि का पिछड़ापन, ठीक है, यानी कि कृषि जो होती है आपका खेती जो होती है उसका पिछड़ापन। बिहार की कृषि में नए नए आधुनिक तकनीक तथा वैज्ञानिक तरीकों का प्रयोग कम होने से राज्य की कृषि पिछली अवस्था में है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों बिहार की कृषि में नए नए तकनीक, जो नया नया टेक्नोलॉजी होती है, एडवांस टेक्नोलॉजी, और यहाँ पे साइंटिफिक तरीके से हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं दोस्तों, कृषि खेती नहीं करते, तो इससे जो है ना दोस्तों किसानों को काफ़ी नुकसान का, का, का सामना करना पड़ता है, यानी कि राज्य की कृषि पिछले अवस्था में है, ठीक है, पिछले अवस्था में। चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे लिखना पड़ेगा कि बाढ़ एवं सूखा से क्षति। बाढ़ एवं सूखा से क्या होती है दोस्तों, क्षति पहुंचती है। बिहार की उत्तरी क्षेत्र बाढ़ एवं दक्षिणी क्षेत्र सुखाड़ मार हमेशा चलता रहता है, झेलता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं बिहार का जो उत्तरी क्षेत्र है दोस्तों वो बाढ़ग्रस्त क्षेत्र है, ठीक है, यानी कि प्रत्येक वर्ष बिहार का उत्तरी क्षेत्र में बाढ़ आते ही है, आते हैं। और दो, और दोस्तों यहाँ पे दक्षिणी क्षेत्र सुखाड़ मार हमेशा झेलता है, यानी कि जो दक्षिणी वाला क्षेत्र है दोस्तों उधर बाढ़ वगैरह नहीं आते तो उससे सुखाड़ होता है और दोस्तों फसल क्या होते हैं, मर जाते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे पांचवा पॉइंट में यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा कि औद्योगिकरण का अभाव। औद्योगिकरण का अभाव कहने का अर्थ है कि बिहार की विभाजन के बाद यहाँ के औद्योगिक क्षेत्र झारखंड जाने से राज्य में बड़ा उद्योग नहीं है, ठीक है। ऐसे में तो बिहार की अपेक्षा झारखंड में बड़ा बड़ा उद्योग है दोस्तों, लेकिन यहाँ पे बिहार में क्या है दोस्तों, बिहार का जब बिहार और राज्य जब एक साथ था ना तो उसमें दिक्कत नहीं होती थी, लेकिन जब बिहार और राज्य सॉरी झारखंड, यहाँ पे कहेंगे बिहार और झारखंड जब उसको विभाजन कर दिया गया, ठीक है, दोनों को अलग अलग बांट दिया गया, तो उसके बाद वहाँ पे उद्योग रह गए, ठीक है, झारखंड में बड़े बड़े उद्योग है और यही कारण है कि राज्य में बड़ा उद्योग नहीं है बिहार में। उसके बाद यहाँ पे छठा पॉइंट ये है दोस्तों गरीबी। बिहार में गरीबी का कुचक्र है, ठीक है, बिहार में गरीबी का क्या है दोस्तों, कुचक्र है। उसके बाद यहाँ पे सातवां पॉइंट में आपको लिखना पड़ेगा खराब मतलब खराब विधि व्यवस्था। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा क्या लिखा हुआ है कि खराब विधि व्यवस्था के कारण भी बिहार पिछड़ा राज्य है। उम्मीद करते हैं बिहार के पिछड़ेपन के मुख्य कारण ये आप समझ चुके होंगे, ठीक है। इसको आप अच्छी तरीके से समझ लीजिए तो आपको चुटकियों में याद हो जाएंगे, आप बना सना के लिख सकते हैं बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। और यहाँ पे बिहार के पिछड़ेपन को हम लोग कैसे दूर करेंगे, इसका मुख्य कुछ यहाँ पे कारण लिखा हुआ है, देख सकते हैं कि पिछड़ापन को पिछड़ापन को दूर करने के उपाय निम्नलिखित है। तो देखिएगा दोस्तों, जनसंख्या पर नियंत्रण किया जाए तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि बिहार की जो जनसंख्या तेजी से बढ़ रही है उस पर कंट्रोल किया जाए, ठीक है, नियंत्रण किया जाए। इससे क्या होगा दोस्तों, बिहार का पिछड़ापन मतलब दूर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे दूसरा पॉइंट में लिखना पड़ेगा कि कृषि क्षेत्र में विकास किया जाए। कृषि क्षेत्र में क्या किया जाए दोस्तों, विकास किया जाए, यानी कि वैज्ञानिक तकनीक का उपयोग किया जाए, ठीक है।
आधुनिक तकनीक का उपयोग करके हम लोग कृषि करेंगे तो उसमें उससे क्या होगा दोस्तों, बिहार का पिछड़ापन दूर हो सकता है। और यहाँ पे तीसरा पॉइंट में आपको लिखना पड़ेगा कि बाढ़ पर नियंत्रण किया जाए। आपको पता होना चाहिए जो बिहार का जो उत्तरी क्षेत्र है प्रत्येक वर्ष बाढ़ आते हैं तो उसमें अगर कंट्रोल किया जाए तो इससे बिहार का पिछड़ापन इजिली दूर हो सकता है। उसके बाद यहाँ पे आधारिक संरचना का विकास किया जाए, ठीक है, आधारिक संरचना का क्या किया जाए दोस्तों, विकास किया जाए। उसके बाद यहाँ पे पांचवा पॉइंट में लिखना पड़ेगा कि उद्योगों का विकास किया जाए, यानी कि जो आपका उद्योग है दोस्तों उसमें अगर डेवलपमेंट किया जाएगा तो इससे बिहार पर बिहार का जो पिछड़ापन है वो दूर हो सकता है, ठीक है। और यहाँ पे छठा पॉइंट में आपको लिखना पड़ेगा कि गरीबी दूर किया जाए, गरीबी क्या किया जाए दोस्तों, दूर किया जाए। और यहाँ पे सातवां पॉइंट में आपको लिखना पड़ेगा कि शांति विधि व्यवस्था की स्थापना किया जाए, ठीक है। उम्मीद करते बिहार के पिछड़ेपन को दूर करने के उपाय भी आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा। यहाँ पे बिल्कुल संक्षेप में यहाँ पे हम आपको बताते हैं, हालांकि ये लघु उत्तरीय मतलब लघु उत्तरीय प्रश्न था, सॉरी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न था। और यहाँ पे चौथा प्रश्न को देख लेते हैं, जो आपका लघु उत्तरीय प्रश्न है जो आपके बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे, तो इसको भी आप जो है अच्छी तरीके से याद कर लीजिए, बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। यहाँ पे प्रश्न ये करा है कि प्रति व्यक्ति आय क्या है, प्रति व्यक्ति आय किसको कहेंगे। बोर्ड एग्जाम में गत वर्ष में प्रत्येक वर्ष ये आपको प्रश्न देखने को मिलेगा, ठीक है। अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बैंक को प्लाट के देखते हैं तो इसीलिए ये हम प्रश्न आपके लिए स्पेशली गेस किए हुए हैं, इसीलिए यहाँ पे जो पंद्रह सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है ना स्पेशली आपके लिए यहाँ पे प्रस्तुत कर रहे हैं, ठीक है, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड टेन परसेंट पूछे जाएंगे। तो क्लास को आप बिल्कुल शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिएगा एक एक क्वेश्चन को आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे प्रति व्यक्ति आय क्या होता है, यानी कि पर कैपिटा इनकम क्या होते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे उत्तर उत्तर में कुछ इस प्रकार लिखते हैं। देखिएगा यहाँ पे क्या है कि किसी राष्ट्र या देश के प्रत्येक व्यक्ति के औसत आय को जब सॉरी किसी राष्ट्र या देश के प्रति व्यक्ति आय की औसत आय को हम लोग क्या कहेंगे दोस्तों, प्रति व्यक्ति आय कहेंगे। मतलब कोई भी राष्ट्र है या फिर देश है उसके प्रत्येक व्यक्ति मतलब प्रत्येक व्यक्ति के औसत आय को हम लोग क्या कहते हैं, प्रति व्यक्ति आय कहते हैं। राष्ट्रीय आय में देश की कुल जनसंख्या से भाग देने पर जो भागफल प्राप्त होता है ना, तो उसे भी हम लोग क्या कहते हैं, प्रति व्यक्ति आय कहते हैं। तो हालांकि यहाँ पे दोनों में से कोई एक भी लिखे किया लिखेगा तो चलेगा, लेकिन यहाँ पे देखिएगा दोस्तों किसी भी राष्ट्र या देश के प्रत्येक व्यक्ति की औसत आय को, एवरेज इनकम को हम लोग क्या कहेंगे, पर कैपिटा इनकम कहेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं कि राष्ट्रीय आय में देश की कुल जनसंख्या से भाग देने पर जो भागफल प्राप्त होता है उसे हम लोग क्या कहेंगे, प्रति व्यक्ति आय कहेंगे, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा। उसके बाद यहाँ पे नीचे में आपको लिखना पड़ेगा कि विकसित देशों का प्रति व्यक्ति आय अधिक होता है। जैसे कि विकसित देश क्या क्या है दोस्तों, अमेरिका है, ब्रिटेन है, और जबकि विकासशील देशों का प्रति व्यक्ति आय क्या होता है दोस्तों, कम होता है। जैसे कि हमारा देश, अपना भारत देश क्या दोस्तों, विकासशील देश है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बांग्लादेश विकासशील देश है, श्रीलंका विकासशील देश है, ठीक है। यानी कि जो विकासशील देश होता है उसका प्रति व्यक्ति आय क्या होता है, कम होता है। लेकिन जो विकसित देश होता है पूरी तरीके से अच्छी तरीके से डेवलपमेंट हो जाता है तो उसका पर कैपिटा इनकम क्या होता है दोस्तों, अधिक होता है, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में, देखिएगा प्रश्न ये करा है कि भारत में राष्ट्रीय आय की गणना में होने वाली कठिनाइयों का वर्णन करें, ठीक है। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना में होने वाली कठिनाइयों का क्या करना है दोस्तों, वर्णन करना है। तो चलिए दोस्तों उत्तर में लिखते हैं कि भारत की राष्ट्रीय आय की गणना निम्नलिखित कठिनाई होती है, ठीक है। यानी कि जो भारत की जो राष्ट्रीय आय में मतलब कि गणना में जो कठिनाई होती है, क्या क्या कठिनाई होती है। तो सबसे पहला यहाँ पे कठिनाई को देखिएगा दोस्तों, आंकड़ों को एकत्रित करने में कठिनाई, यानी कि जो डाटा आता है उसको एक जगह जमा नहीं कर पाता, उसमें कठिनाई होती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि सही आंकड़ा कभी-कभी उपलब्ध नहीं रहता है, ठीक है। ऐसा किस लिए होता है दोस्तों, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि सही आंकड़ा कभी-कभी उपलब्ध नहीं होता, ठीक है, इसीलिए आंकड़ों को एकत्रित करने में कठिनाई होती है भारत के राष्ट्रीय आय में, ठीक है। और यहाँ पे देखिएगा दोस्तों दूसरा जो पॉइंट है काफी महत्वपूर्ण है कि दोहरी गणना की संभावना है, ठीक है, दोहरी गणना, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों कभी-कभी एक ही वस्तु, एक ही वस्तु या फिर सेवाओं को दोहरी गणना कर ली जाती है। कभी-कभी एक ही वस्तु या फिर सेवाओं को उसको दो, दो, मतलब उसको डबल गिन लेता है, ठीक है, दोहरी गणना कर ली जाती है। और यहाँ पे तीसरा पॉइंट को देखिएगा दोस्तों, मूल्य को मापने में कठिनाई होती है। मूल्य को मापने में क्या होती है, कठिनाई होती है। उस यहाँ पे इसको डैश मार के लिख देना पड़ेगा कि विभिन्न स्थानों में एक ही वस्तुओं तथा सेवाओं को भिन्न भिन्न मूल्यों को मापने में कठिनाई होती है, ठीक है। उम्मीद करते हैं भी आपको अच्छी तरीके से याद हो जाएंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि सकल घरेलू उत्पाद, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, जीडीपी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, जीडीपी से आप क्या समझते हैं, ठीक है, जिसको हम लोग ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट कहते हैं, ठीक है। आपको पता होना चाहिए सकल घरेलू उत्पाद क्या होता है, इससे आप क्या समझते हैं। तो चलिए दोस्तों उत्तर में लिखते हैं कि किसी देश में एक वर्ष की अवधि में उत्पादित वस्तुओं एवं सेवाओं के कुल मौद्रिक मूल्य को हम लोग क्या कहते हैं, सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं ना। किसी भी देश में एक वर्ष की अवधि में, यानी कि यहाँ पे टाइम पीरियड देखिएगा दोस्तों, एक वर्ष की अवधि में उत्पादित वस्तुओं एवं सेवाओं के कुल मौद्रिक मूल्य को हम लोग क्या कहते हैं, सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं, यानी कि जीडीपी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, जीडीपी कहते हैं। किसी भी देश में एक वर्ष की अवधि में उत्पादित वस्तुओं या फिर सेवाओं के कुल मौद्रिक मूल्य को हम लोग क्या कहते हैं, सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं। उसके बाद इसके नीचे में आपको लिख देना पड़ेगा कि किसी भी देश के राष्ट्रीय आय को पता लगाने के लिए सकल घरेलू उत्पाद का गणना करना पड़ता है, ठीक है। अगर आपको किसी भी देश का राष्ट्रीय आय का पता करना है तो उसके लिए आपको क्या पता करना होगा दोस्तों, जीडीपी पता करना होगा, ठीक है। जीडीपी का गणना करना पड़ता है, ठीक है। उम्मीद करते हैं भी आपको काफी अच्छी तरीके से याद हो जाएंगे। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं।
जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट ये भी परसेंट जो दोस्तों हंड्रेड टेन परसेंट पूछे जाएंगे, तो आप इसको भी अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि प्रति व्यक्ति आय और राष्ट्रीय आय में अंतर स्पष्ट करें, ठीक है, यानी कि दोनों में डिफरेंट क्या होता है, प्रति व्यक्ति आय और राष्ट्रीय आय में क्या अंतर होता है वही आपको बताना है। तो चलिए दोस्तों उत्तर में लिखते हैं कि प्रति व्यक्ति आय एवं राष्ट्रीय आय में निम्नलिखित अंतर है। क्या क्या अंतर है? तो सबसे पहले हम लोग एक तरफ क्या लिखेंगे, प्रति व्यक्ति आय लिखेंगे और दूसरा तरफ हम लोग लिखेंगे राष्ट्रीय। उसके बाद यहाँ पे बीच में अड्डी फाड़ देंगे। तो सबसे पहला पॉइंट में आपको लिखना पड़ेगा दोस्तों प्रति व्यक्ति आय में कि प्रति व्यक्ति आय के द्वारा देश के प्रत्येक व्यक्तियों का औसत आय प्राप्त होता है। प्रति व्यक्ति आय के द्वारा देश के प्रत्येक व्यक्तियों का क्या प्राप्त होता है, एवरेज इनकम प्राप्त होता है, यानी कि औसत आय प्राप्त होता है। उसके बाद यहाँ पे पहला पॉइंट लिखना पड़ेगा राष्ट्रीय आय में कि राष्ट्रीय आय द्वारा हमें पूरे देश की आय प्राप्त होता है। प्रति व्यक्ति आय में सिर्फ और सिर्फ देश के प्रत्येक व्यक्तियों का औसत आय प्राप्त होगा, लेकिन जो राष्ट्रीय आय होते हैं हमें पूरे देश की आय प्राप्त होता है, ठीक है। उसके बाद चलिए दोस्तों यहाँ पे देखते हैं दूसरा पॉइंट आपको लिखना पड़ेगा कि काफी महत्वपूर्ण ये भी पॉइंट है कि राष्ट्रीय आय में देश की कुल जनसंख्या से भाग देने पर जो भागफल प्राप्त होता है वो आपका क्या होता है, प्रति व्यक्ति आय होता है, ठीक है। तो राष्ट्रीय आय में देश की कुल जनसंख्या कुल जनसंख्या से जब भाग कीजिएगा ना, भाग दीजिएगा ना, तो जो भागफल प्राप्त होगा तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, प्रति व्यक्ति आय कहते हैं। और यहाँ पे दूसरा पॉइंट में आपको लिखना पड़ेगा कि किसी भी देश में एक वर्ष की अवधि में उत्पादित वस्तुओं एवं सेवाओं के कुल मूल्य को हम लोग क्या कहते हैं, राष्ट्रीय आय कहते हैं। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि किसी भी देश में एक वर्ष की अवधि में उत्पादित वस्तु और सेवाओं के कुल मूल्य को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, राष्ट्रीय आय कहते हैं। उम्मीद करते हैं आपको दोनों पॉइंट जो है अच्छी तरीके से याद हो जाएंगे। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, सब्जेक्टिव प्रश्न है, ठीक है। इसको भी इसको भी आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिए, ठीक है। बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे, मेरा गारंटी है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि राष्ट्रीय आय की परिभाषा दे। राष्ट्रीय आय की सबसे पहले यहाँ पे आपको परिभाषा देना है और इसकी गणना की प्रमुख विधियां कौन कौन सी है। चलिए दोस्तों इसका उत्तर लिखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग राष्ट्रीय आय की परिभाषा दे देते हैं। राष्ट्रीय आय लिख के डैश मार देना है कि किसी भी देश में किसी देश में एक वर्ष की अवधि में उत्पादित सभी वस्तु एवं सेवाओं के कुल मौद्रिक मूल्य को क्या कहते हैं, राष्ट्रीय आय कहा जाता है। राष्ट्रीय आय की गणना निम्नलिखित विधियों द्वारा की जाती है, ठीक है। क्या क्या विधि है दोस्तों? तो सबसे पहले यहाँ पे उत्पादन गणना विधि है, ठीक है। राष्ट्रीय आय की गणना हम लोग कैसे करते हैं, उत्पादन गणना विधि के द्वारा करते हैं। तो देखिएगा दोस्तों इसको लिख के डैश मार देना है कि जब राष्ट्रीय आय की गणना देश में उत्पादित वस्तुओं तथा सेवाओं के आधार पर की जाती है तो ऐसी विधि को हम लोग उत्पादन गणना विधि कहते हैं। उत्पादन गणना विधि उसको कहेंगे जब राष्ट्रीय आय की गणना देश में उत्पादित वस्तुओं तथा सेवाओं के आधार पर की जाती है तो ऐसी विधि को हम लोग क्या कहेंगे, उत्पादन गणना विधि कहेंगे।
उसके बाद यहाँ पे दूसरा पॉइंट को देखिएगा क्या कराए कि आय गणना विधि। आय गणना विधि क्या होता है दोस्तों, देखिएगा कि जब राष्ट्रीय आय की गणना राष्ट्र के लोगों के आय के आधार पर की जाती है तो ऐसे विधि को हम लोग आय गणना विधि कहते हैं। आय गणना विधि किसको कहेंगे? जब राष्ट्रीय आय की गणना राष्ट्र के लोगों के आय के आधार पर की जाती है तो ऐसे गणना विधि को राष्ट्रीय मतलब आय गणना विधि कहा जाता है। उसके बाद यहाँ पे तीसरा है जो दोस्तों वे गणना विधि, जो कि काफी महत्वपूर्ण भी पॉइंट है। यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा कि जब राष्ट्रीय आय की गणना लोगों के द्वारा किया गया व्यय के आधार पर की जाती है तो ऐसे गणना विधि को हम लोग क्या कहते हैं, व्यय गणना विधि कहते हैं, ठीक है। जब राष्ट्रीय आय की गणना लोगों के द्वारा किया जाए, किसके द्वारा किया जाए? लोगों के द्वारा। और इसमें किसके द्वारा किया जाता है दोस्तों? राष्ट्र के लोगों की आय के आधार पर किया जाता है और इसमें उत्पादित वस्तु और सेवाओं के आधार पर किया जाता है, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको काफी अच्छी तरीके से याद हो जाएंगे। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, जो कि आपकी बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। ये भी प्रश्न जो है दोस्तों आपके बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे, मेरा गारंटी है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि वस्तु विनिमय क्या है, वस्तु विनिमय क्या होता है उसको आपको बताना है। तो चलो दोस्तों यहाँ पे उत्तर में लिखते हैं कि वस्तु विनिमय प्रणाली में विनिमय, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, एक्सचेंज कहते हैं, कि प्रक्रिया की क्रिया या आदान प्रदान की क्रिया वस्तुओं के माध्यम से किया जाए तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, वस्तु विनिमय प्रणाली कहते हैं। या फिर यहाँ पे दूसरे शब्दों में भी लिखा हुआ है कि किसी एक वस्तु का किसी दूसरे वस्तु के साथ बिना किसी मुद्रा की सहायता से सीधे लेन देन करना को हम लोग क्या कहते हैं, वस्तु विनिमय प्रणाली कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे गेहूं देकर हम लोग चावल लेते हैं, ठीक है। पहले क्या होता था, पहले मुद्रे मुद्रा विनिमय प्रणाली नहीं था, लेकिन अभी क्या दोस्तों, सॉरी पहले यहाँ पे क्या था दोस्तों, वस्तु विनिमय प्रणाली था, ठीक है। पहले मुद्रिक मुद्रा विनिमय प्रणाली नहीं था, पहले वस्तु विनिमय प्रणाली था, लेकिन अभी क्या है, मुद्रा विनिमय प्रणाली है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, पहले क्या होता था, पहले मुद्रा नहीं था तो पहले क्या होता था कि गेहूं दे देता था और उसके बदले में उसे चावल लेना पड़ता था, ठीक है। आलू देकर दाल लेना पड़ता था, ठीक है। तो ये होता है दोस्तों एक्सचेंज, वस्तु विनिमय प्रणाली। तो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, इस प्रणाली में क्या होता है कि आदान प्रदान की क्रियाओं के क्रिया वस्तु के माध्यम से किया जाता है। किसके माध्यम से किया जाता है? वस्तु के माध्यम से। और जिसमें मुद्रा के माध्यम से किया जाता है तो वो आपका मुद्रा विनिमय प्रणाली होती है, ठीक है। यानी कि बिना किसी मुद्रा के सीधे रूप रूप से लेन देन को ही हम लोग क्या कहते हैं, वस्तु विनिमय प्रणाली कहते हैं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे। तो आप इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि एटीएम क्या होता है। तो चलिए दोस्तों उत्तर में कुछ इस प्रकार लिखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे एटीएम लिख के डैश मार देना है। एटीएम का फुल फॉर्म क्या होते हैं, ऑटोमेटिक टेलर मशीन होते हैं, ठीक है। आपको सभी को पता होना चाहिए, जिसको हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, स्वचालित टेलर मशीन कहते हैं एटीएम। एटीएम जो होते हैं ना दोस्तों, चौबीस घंटा रुपया निकाल एवं रुपया जमा करने का सेवा प्रदान करता है, कराता है। एटीएम का काम क्या होता है कि 24 घंटा उसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, डिपॉजिट कर सकते हैं और विड्रॉल कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि रुपया जमा भी कर सकते हैं और निकाल भी सकते हैं।
भारत में सभी व्यावसायिक बैंक जो फाइनेंशियल बैंक है, जैसे कि स्टेट बैंक हो गया, पंजाब नेशनल बैंक हो गया, उसके बाद आईसीआईसीआई बैंक हो गया आदि द्वारा यह सुविधा अपने ग्राहकों को उपलब्ध कराई जाती है। यानी कि आप जितने भी यहाँ पे एटीएम देखते हो उसका ब्रांच होता है, मतलब उसका क्या होता है दोस्तों, फाइनेंशियल बैंक का यहाँ पे क्या होता है, अलग अलग एटीएम होता है। State bank, Punjab national bank, ICICI bank, उसके बाद आपका एचडीएफसी बैंक, बहुत सारा बैंक है, ठीक है, सेंट्रल बैंक हो गया। तो ये सब क्या है दोस्तों, एटीएम है। एटीएम जो होते हैं इसका फुल फॉर्म क्या होता है, ऑटोमेटिक टेलर मशीन होते हैं। एटीएम से हम लोग 24 घंटा पैसा रुपया जमा भी कर सकते हैं तो निकाल भी सकते हैं। और भारत में जितने भी व्यावसायिक बैंक है, इस जैसे कि state bank, Punjab national bank, ICICI bank द्वारा ये सुविधा अपने ग्राहकों को यानी कि जो कस्टमर होते हैं उपलब्ध कराई जाती है, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको काफी अच्छी तरीके से याद हो जाएंगे। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। भी प्रश्न जो है दोस्तों आपके बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि बचत क्या है। बचत यहाँ पे इसको बताना है कि बचत क्या होता है। तो चलिए दोस्तों उत्तर में लिखते हैं, बचत लिख के डैश मार देना है। क्या कहता है वो बचत, आय तथा उपभोग का अंतर क्या कहलाता है दोस्तों, बचत कहलाता है। इतना ही आपको याद रखना है। आय तथा उपभोग का अंतर को क्या कहेंगे, बचत कहेंगे। देखिएगा दोस्तों बचत क्या होता है, अब बचत बराबर होता है दोस्तों आय तथा आय माइनस उपभोग, आय अंतर उपभोग, ठीक है। बचत बराबर क्या होता है, आय माइनस उपभोग, यानी कि आय तथा उपभोग के अंतर को हम लोग बचत कहते हैं। अब यहाँ पे देखिएगा जो अर्थशास्त्र एगो है, क्राउथर के अनुसार किसी व्यक्ति की बचत उसकी आय का वह भाग है जो उपभोग की वस्तुओं पर व्यय नहीं की जाती है, ठीक है। क्राउथर के अनुसार क्या कहता है दोस्तों ये व्यक्ति कि किसी व्यक्ति की बचत उसकी आय का वह भाग है जो उपभोग की वस्तुओं पर व्यय नहीं की जाती है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, बचत कहते हैं, ठीक है। तो आप इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए क्योंकि आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड टेन परसेंट पूछे जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे एक एक क्वेश्चन को याद कर लीजिए आप, एक एक क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है, ठीक है। इनमें से किसी भी क्वेश्चन को यहाँ पे आपको हल्के में नहीं लेना दोस्तों। अगर यहाँ पे अगर आपका एक भी क्वेश्चन छूटा तो आपके बोर्ड एग्जाम में एक परसेंट छूट जाएगा, मेरा गारंटी है, ठीक है। तो ज्यादा से ज्यादा कोशिश कीजिएगा एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरीके से याद करने का। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराएगी। ये प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मुद्रा की परिभाषा दे। मुद्रा क्या होता है दोस्तों, उसका डेफिनेशन यहाँ पे देना है। तो चलिए दोस्तों उत्तर में लिखते हैं कि मुद्रा को इस प्रकार परिभाषित कर सकते हैं कि सामान्य स्वीकृति प्राप्त विधि ग्रह, लीगल टेंडर एवं स्वतंत्र रूप से प्रचलित कोई भी वस्तु जो विनिमय के माध्यम, मूल्य के सामान्य मापक, ऋण के भुगतान का मापदंड तथा संचय के साधन के रूप में कार्य करती है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, मुद्रा कहते हैं। मुद्रा किसको कहेंगे, मुद्रा को इस प्रकार परिभाषित कर सकते हैं, किस प्रकार की, किसी सामान्य किसी सामान्य स्वीकृति प्राप्त विधि ग्राह, लीगल टेंडर एवं स्वतंत्र रूप से प्रचलित कोई भी वस्तु जो विनिमय के माध्यम, मूल्य के सामान्य मापक और ऋण के भुगतान का दंड संचय के साधन के रूप में कार्य करती है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? करेंसी यानी कि मुद्रा कहते हैं। और दोस्तों अलग अलग कंट्री का करेंसी यानी कि अलग अलग जो कंट्री अलग अलग देश है उसका अलग अलग मुद्रा है दोस्तों। जैसे कि भारत का मुद्रा क्या रुपया है, अमेरिका का मुद्रा क्या दोस्तों? डॉलर है, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। दीर्घ दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे, इसको आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि वस्तु विनिमय प्रणाली की कठिनाइयों पर प्रकाश डालें। काफी महत्वपूर्ण है, बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे। वस्तु विनिमय प्रणाली क्या होता है दोस्तों, उसकी कठिनाइयों पर क्या करना है, प्रकाश डालना है। तो चलो दोस्तों यहाँ पे उत्तर में लिखते हैं कि वस्तु विनिमय प्रणाली की कठिनाइयां निम्नलिखित है। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे है दोस्तों, आवश्यकता के दोहरे संयोग का अभाव, ठीक है। आवश्यकता के दोहरे संयोग का अभाव, इसका अर्थ यह है कि एक वे किसी की मतलब किसी की आवश्यकता दूसरे व्यक्ति की आवश्यकता से मेल खा जाए, लेकिन ऐसा संयोग का हमेशा अभाव रहता है, ठीक है। मतलब आवश्यकता के दोहरे संयोग का अभाव, इसका अर्थ यह होता है कि एक वे किसी की आवश्यकता दूसरे व्यक्ति की आवश्यकता से मेल खा जाए, लेकिन ऐसा ऐसा संयोग का हमेशा अभाव रहता है, ठीक है। और यहाँ पे दूसरा पॉइंट में आप, आपको लिखना पड़ेगा दोस्तों, मूल्य के सामान्य मापक का अभाव, ठीक है। मूल्य के सामान्य मापक का अभाव, इस प्रणाली में इस बात का हमेशा अभाव रहता है कि सभी प्रकार की वस्तु या सेवाओं के मूल्य को ठीक प्रकार से मापा जा सके, ठीक है, इसका अभाव होता है। और यहाँ पे तीसरा पॉइंट को देखिएगा, तीसरा अभाव क्या है दोस्तों, मूल्य संचय का अभाव, ठीक है, मूल्य संचय का अभाव। फल सब्जी आदि जैसे जल्दी नष्ट होने वाली वस्तुओं का मूल्य संचय नहीं हो पाता है। जो फल सब्जी होते हैं ये सब क्या होता है दोस्तों, जल्दी नष्ट होने वाली वस्तु होते हैं, इसका मूल्य संचय नहीं हो पाता है। और इसके बाद चौथा पॉइंट यहाँ पे देखिएगा कि सह विभाजन का अभाव। देखिएगा दोस्तों, कुछ वस्तु जैसे कि गाय हो गया, भैंस हो गया, पैर आदि का विभाजन करने पर इसका उपयोगिता समाप्त हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद पांचवा अभाव यह है कि भविष्य के भुगतान की कठिनाई, इस प्रणाली में उधार देने या लेने में कठिनाई होती है। और छठा पॉइंट यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, मूल्य हस्तांतरण की समस्या, ठीक है। वस्तु विनिमय प्रणाली में मूल्य के हस्तांतरण में कठिनाई होती, कठिनाई उस समय और अधिक बढ़ जाती है जब तक एक स्थान से दूसरे स्थान पर बसने से संपत्ति को बेचना बहुत अधिक कठिन होता है, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छी तरीके से याद कर लेंगे। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आपको बताना है दोस्तों, प्रश्न एक रहेगी मुद्रा के आर्थिक महत्व पर प्रकाश डाले, काफी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों उत्तर में लिखते हैं, काफी महत्वपूर्ण है। यहाँ पे लिखिएगा कि आधुनिक युग में मुद्रा का महत्व स्थान, महत्वपूर्ण स्थान है, ठीक है। आधुनिक युग में मुद्रा का महत्वपूर्ण स्थान है। यदि आज मुद्रा को वर्तमान समाज से हटा दिया जाए, यदि मुद्रा सॉरी यदि आज मुद्रा को वर्तमान समय से हटा दिया जाए तो हमारी सभी आर्थिक क्रियाएं रुक जाएगी या काफ़ी धीमी हो जाएगी। यदि मुद्रा का आविष्कार ना हुआ होता तो आज विश्व के विभिन्न देशों में इतना आर्थिक प्रगति भी नहीं देखने को मिलता, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे जो आपका पूंजीवादी अर्थव्यवस्था होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं, पूंजीवादी, समाजवादी, मिश्रित अर्थव्यवस्था क्यों ना हो, सभी प्रकार की अर्थव्यवस्था में मुद्रा का आर्थिक विकास को तेज कर महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इस आधुनिक युग में जीवन का प्रत्येक क्षेत्र में भी मुद्रा का द्वारा मतलब मुद्रा के द्वारा प्रभावित होता है, ठीक है। तो मुद्रा के निम्नलिखित क्षेत्रों में महत्वपूर्ण योगदान होता है, जैसे कि उपभोक्ता के क्षेत्र में होता है, उत्पादन के क्षेत्र में, विनिमय के क्षेत्र में और वितरण के क्षेत्र में, राज्य सेवा के क्षेत्र में मुद्रा के मतलब महत्वपूर्ण योगदान होता है, ठीक है। तो आप इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। तो मुद्रा के आर्थिक महत्व क्या होते हैं, तो आधुनिक युग में मुद्रा का महत्वपूर्ण स्थान, यदि आज मुद्रा के मुद्रा को वर्तमान समय से हटा दिया जाए तो हमारी सभी आर्थिक क्रिया रुक जाएगी या काफी धीमी हो जाएगी। मुद्रा का आविष्कार ना हुआ होता तो आज विश्व के विभिन्न देशों में इतना आर्थिक प्रगति भी नहीं देखने को मिलता। पूंजीवादी, समाजवादी, मिश्रित अर्थव्यवस्था क्यों ना हो, सभी प्रकार की अर्थव्यवस्था में मुद्रा का आर्थिक विकास तेज हो होकर महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इस आधुनिक युग में जीवन का प्रत्येक क्षेत्र भी मुद्रा के द्वारा प्रभावित होता है, ठीक है। इसको आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे लास्ट नंबर प्रश्न को देखते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे। इसको भी आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना दोस्तों, जर्मनी के एकीकरण के लिए बिस्मार्क ने कौन सी नीति अपनाई। बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे, मेरा गारंटी है, ठीक है। जर्मनी के एकीकरण के लिए बिस्मार्क ने कौन सी नीति अपनाई वही आपको बताना है। तो चलो दोस्तों उत्तर में लिखते कुछ इस प्रकार, विलियम प्रथम ने जर्मनी के एकीकरण के उद्देश्य से बिस्मार्क को अपना चांसलर नियुक्त किया था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है दोस्तों, विलियम प्रथम ने जर्मनी के एकीकरण के उद्देश्य से बिस्मार्क को अपना चांसलर नियुक्त किया था। जर्मनी के एकीकरण के लिए उसने अनेकों युद्ध किए, ठीक है। जर्मनी के एकीकरण के लिए उसने अनेकों युद्ध किए। उन्होंने रक्त एवं तलवार की नीति अपनाई एवं आर्थिक सुधारों द्वारा प्रसा की स्थिति को सुधारा, ठीक है। सैनिक शक्ति को मजबूत कर डेनमार्क, ऑस्ट्रेलिया एवं फ्रांस के साथ युद्ध किया एवं जर्मनी के एकीकरण में अपना महान योगदान किया, ठीक है। उम्मीद करती है आपको सभी प्रश्न जो है दोस्तों काफी अच्छी तरीके से याद हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे टोटली सामाजिक विज्ञान के पंद्रह जो है दोस्तों सब्जेक्टिव टाइप प्रश्न में यहाँ पे हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्न तथा दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को यहाँ पे हम लोग अच्छी तरीके से पढ़ लिए हैं। तो आप जो है ना दोस्तों पंद्रह प्रश्न को अच्छी तरीके से याद कर लीजिए, आपके बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट है। पंद्रह प्रश्न में से काफी सारे प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड टेन परसेंट देखने को मिलेगा, मेरा गारंटी है। इसलिए आप ज्यादा से ज्यादा कोशिश कीजिएगा एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरीके से याद करने का। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी अभी तक क्लास को लाइक नहीं किए तो फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे इतना हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं तो एक लाइक बनता है, ठीक है। लाइक करने में यहाँ पे रुपये पैसा नहीं लगता है, तो फटाफट से लाइक को कर दीजिए दोस्तों। और यहाँ पे जो भी विद्यार्थी चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से फटाफट से आप मेरा व्हाट्सएप नंबर नोट कीजिए। मेरा व्हाट्सएप नंबर है सिक्स टू जीरो सिक्स है zero seven six five six nine. इस नंबर को सेव कीजिए। आप बोलिए कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम जो ना दोस्तों आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे, ठीक है। तो फिर मिलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्लास में दोस्तों, आज के लिए इतना ही, thank you.